राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वरा प्रस्तु थे उमंग शंखला के अंतरगत आठ से चौदा वर्ष के बच्चों के लिए कारिक्रम अनुखी दोस्ती बच्चों कहानी सुनना आपको जरूर अच्छा लगता होगा आओ आज मैं आपको एक बिल्ली एक चिडिया और एक चीटी की अनोखी दोस्ती की कहानी सुनाता हूँ ये तीनों मिल जुल कर रहते थे और मिल जुल कर ही सारे काम करते थे एक दिन सूजी उन्हें बात एक निराली काम करें कोई अच्छा बैठे ना हम खाली क्यूना हम आज कोई ऐसी जुगत लगाएं चावल, चीनी, दूद, सभी कुछ मिल करके हम लाएं इन्हें मिलाकर आज बनाएं गर्मा गर्म सी खीर दावत बढ़िया हो जाए, खुल जाए तकदीर एक दिन सूजी उन्हें बात एक निराली काम करें कोई अच्छा बैठे ना हम खाली एक दिन सूजी उन्हें बात एक निराली काम करें कोई अच्छा बैठे ना हम खाली क्यों ना हम आज कोई ऐसी जुगत लगाएं चावल चीनी दूद सभी कुछ मिल करके हम लाएं क्यों ना हम आज कोई ऐसी जुगत लगाएं इन्हें मिलाकर आज बनाएं गर्मा गरम सिखीर दावत बढ़िया हो जाएं खुल जाएं तकदीर इन्हें मिलाकर आज बनाएं गर्मा गरम सिखीर दावत बढ़िया हो जाएं खुल जाएं तकदीर और फिर चिडिया रानी ने बिल्ली मौसी से कहा जी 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 बिल्ली मौसी बिल्ली मौसी मैं आओ एक बात कहूं हाँ हाँ कहो न चिडिया रानी जो मन में हो कह डालो आज खीर खाने का बहुत मन कर रहा है हाँ, रोज रोज दूद पीते पीते मैं भी उकता गई हूँ खीर तो मुझे भी बहुत पसंद है क्यों नहीं चीटी रानी, खीर तुम्हें पसंद ना होगी तो भला और किसे पसंद होगी तुम तो जहां मीठा देखती हो, वहीं चिपग कर रह जाती हो अच्छा अब तो ये सोचो कि खीर बनाई कैसे जाए हाँ, खीर बनाना कोई आसान काम तो है नहीं बिल्कुल ठीक, जी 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 खीर तो तभी बन सकती है जब हम मिल जुल कर काम करें कोई दूद लाए, कोई चीनी, कोई चावल और कोई मैं चावल के दाने पीन कर लाऊंगी और मैं चीनी ले आऊंगी हाँ जी टेरानी, तुम चीनी ले आना और मैं दूद वाले के यहां से दूद ले आऊंगी और लकड़ी, लकड़ी कहां से आएगी लकड़ी, लकड़ी का क्या काम क्या खीर में लकड़ी भी ढालते हैं तुम तो बिल्कुल बुद्धु हो चीची रानी खीर तो दूद, चीनी और चावल से ही बनती है पर लकड़ी जलाए बिना खीर पकाएंगे कैसे ये बात है तो फिर लकड़ीया कहां से आएगी तुम चिंता मत करो मैं जमीन पर पड़े तिनके और छोटी छोटी लकड़ीया बीन लाऊंगी मैं आओ और मैं भी लकड़ीया बीन लाऊंगी मैं भी लकड़ी घसीट कर ला सकती हूँ जानती हो ना मैं अपने भार से कई गुना अधिक भार घसीट सकते हूँ हाँ हाँ, क्यों नहीं और अगर उस पर चीनी लगाती जाए तो ये काम और आसान हो जाए तुम लोग तो मेरे पीछे ही पड़ गई जाओ, मैं तुम लोगों से नहीं बोलती अरे ना ना चीटी रानी ऐसा ना करना तुम नाराज हो गए तो खीर नहीं बन पाएगी खीर तो तभी बनेगी जब हम सब मिल जुलकर काम करेंगी हाँ हाँ भई, बिल्ली मौसी बिल्कुल ठीक कह रही है अच्छा चलो, अब हम सब खीर के लिए सामान जुटाते हैं हाँ हाँ चलो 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 बिल्ली मौसी करने चली दूद का इंतजाम चिडिया रानी बोली मैं क्यों करूँ आराम बिल्ली दूद चीटी चीनी चिडिया चावल लाई लकडी इकठा करके फिर उसमें आग जलाई दूद चीनी चावल मिला कर बढ़िया खीर बनाई हू मज़े से तीनों ने फिर मिलकर खीर खाई बिल्ली मौसी करने चली दूद का इंतजाम चिडिया रानी बोली मैं क्यों करूँ आराम बिल्ली मौसी करने चली दूद का इंतजाम चिडिया रानी बोली मैं क्यूं करूं आराम बिल्ली दूद चीटी चीनी चिडिया चावल लाई लकडी इकठा करके फिर उसमें आग जलाई बिल्ली दूद चीटी चीनी चिडिया चावल लाई लकडी इकठा करके फिर उसमें आग जलाई दूद चीनी चावल मिलाकर बढ़िया थीर बनाई खूब मजे से तीनों ने फिर मिलकर थीर खाई दूद चीनी चावल मिलाकर बढ़िया थीर बनाई खूब मजे से तीनों ने फिर मिलकर खीर खाई मसा आगया खीर का तो मसा आगया क्यों चिडिया रानी सच, क्या बढ़िया खीर बड़ी है एक बात तो मानने पड़ेगी इतनी बढ़िया खीर बनाना किसी एक के बस की तो बात ही नहीं थी बिल्कुल ठीक कह रही हो चीटी रानी बात सच है बच्चों मिल जुल कर जो रहते हर मुश्किल को आसां वो है कर दिखलाते बात सच है बच्चों मिल जुल कर जो रहते हर मुश्किल को आसां वो है कर दिखलाते अनोखी दोस्ती अभियाब सुन रहे थिये कारिक्रम विशे संयोजन प्रफेसर रामजन शर्मा विशे समन्वय डॉक्टर अम्रेंद्र बहरा आलेक रेनु चोहान नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर कलाकार बावला कोचर सुष्मा गोरी वर्मा और शार्दा गुपता संगीतकार हर्भजन सिंग, गायक देवाशीष, ध्वन्यांकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान एवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन